Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएँगे पनीर की भुजिया। तो पनीर की भुजिया की रेसिपी जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। पनीर की भुजिया बनाने के लिए हमने 200 ग्राम पनीर लिया है और उसे हाथों से मसल करके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। तो सबसे पहले पैन गरम करेंगे और एक से दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल गरम हो जाए तो चुटकी भर जीरा डाल करके चटकने देंगे। हरी मिर्च को हम अपने हिसाब से डाल लेंगे। मैंने पाँच से सात हरी मिर्च को पतले पतले टुकड़ों में काट करके ले लिया है। आप चाहें तो पेस्ट बना करके भी डाल सकते हैं। तो हरी मिर्च भी चटकने लगा है। अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़ी गांठ लहसुन की कलियों को मैंने पेस्ट बना करके ले लिया है। तो पेस्ट को डालकर 10 सेकेंड तक भुनेंगे। इसके बाद हमने 200 ग्राम के लगभग तीन बड़े साइज़ के प्याज को चौकोर आकार में कट करके ले लिया है। तो प्याज को भी डाल करके हल्का ब्राउन होने तक भुनेंगे। इसमें प्याज के साइज़ को चौकोर करना है क्योंकि हम भुजिया बना रहे हैं। तो भुजिया के लिए चौकोर आकार के प्याज कटे हुए परफेक्ट होते हैं। तो प्याज डाल दिया है हमने। अब उसको दो से तीन मिनट तक भुनेंगे बीच बीच में चलाते रहेंगे। और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है हमने और आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। हमको सब्ज़ी दो से तीन लोगों के लिए बनानी है, इसलिए हमने सामग्री कम रखी है। आप जितना बना रहे हो कम या ज़्यादा तो अपने हिसाब से सामग्री को रख सकते हैं। तो हमने दो बड़े साइज़ के टमाटर को भी चौकोर आकार में कट कर लिया है। तो टमाटर को डाल करके टमाटर को भी थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे या यूँ कहें कि एक से दो मिनट तक टमाटर को भी भून लेंगे। तो सारी सामग्री को भून करके हमने रेडी कर लिया है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और नमक डाल करके टमाटर और मसालों को फिर से एक मिनट तक भुनेंगे ताकि मसाले अच्छे से नमक को एब्जॉर्ब कर लें। और एक छोटी कटोरी हरी मटर के दाने लिए हैं हमने, हरी मटर के दानों को भी डाल देंगे और मटर के दाने को पकने तक मीडियम फ्लेम पर फिर से मसालों को भुनेंगे। और आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियों को ऐड कर सकते हैं, चाहे तो आप शिमला मिर्च के टुकड़े करके भी डाल सकते हैं या गाजर को भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए सारे मसाले भून करके रेडी हो गए हैं और दो से तीन मिनट हो गए हैं हमको मटर के दाने को भी भूनते हुए। तो दो से तीन चम्मच पानी डाल करके एक बार लो फ्लेम पर एक से दो मिनट तक मसालों को और भी भुनेंगे ताकि टमाटर थोड़े अच्छे से और भी सॉफ्ट हो जाएँ। तो हमको एक से दो मिनट हो गए हैं और मसाले बिल्कुल भी सूख गए हैं, टमाटर भी अच्छे से गल चुके हैं। तो अब भी हमें इसमें 200 ग्राम पनीर को हमने हाथों से मसल करके छोटे छोटे टुकड़े कर लिए थे तो अभी उसको डाल देना है। और पनीर को डाल करके मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करना है और लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक लगातार चलाते रहना है। तो पनीर की भुजिया की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये भी बताइएगा, क्या आपने इससे पहले पनीर की भुजिया की रेसिपी बनाई थी? और अगर बनाई थी तो भी हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और अगर नहीं बनाई है तो भी। तो पनीर की भुजिया आप पूड़ी, पराठे या चपाती के साथ खा सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।